नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी। मैं विनय तिवारी एक बार फिर आपके अपने परिवार SSC adda247 में हार्दिक स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं और आशा करता हूं आप सब लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे और अपनी पढ़ाई लिखाई को बहुत अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। <clears throat> तो सभी दोस्त, सभी साथी एक बार जल्दी से जुड़ जाएंगे और सेशन को जितना ज़्यादा आप शेयर कर सकते हैं शेयर कर दीजिए, जितना ज़्यादा आप लाइक कर सकते हैं लाइक कर दीजिए। और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो, very good afternoon, very good afternoon, channel को सब्सक्राइब कर लीजिए जल्दी से। हाँ Saba good afternoon, Anshu Patel good afternoon, Kalpana, हाँ नैनू, टैलेंट, सोनू, सलोनी, हेमंत, <clears throat> भालू आया, सोनू ऑफिशियल, हाँ जी चलिए सारे लोग आ जाइए। Pawan Tewatia ji very good afternoon to all बेटा, आप लोग आ जाइए जल्दी से, जिससे हम लोग आज के इस सेशन को धुआंधार तरीके से स्टार्ट कर सके। <clears throat> देखिए आज का जो हम लोगों ने टॉपिक रखा है वो है एनालॉगी। क्या है आज का टॉपिक? एनालॉगी। एनालॉगी को हम हिंदी में बोलते हैं समरूपता। हिंदी में क्या बोलते हैं मेरे दोस्तों? समरूपता। समरूपता, समरूपता का मतलब होता है एक जैसा रूप, मतलब जो रिलेशन आपको क्वेश्चन में दिया गया होगा सेम वैसा ही रिलेशन सर्च करना होगा, ढूंढना होगा और फिर बताना होगा कि किस वाले में बन रहा है। और इसी चैप्टर को हम कहते हैं अ, समरूपता यानी एनालॉगी। <clears throat> कल का हमारा जो टॉपिक है वो है क्लासिफिकेशन। कल का जो हमारा टॉपिक है that is classification, ठीक है। उसके बाद का शायद जो हमारा अगला टॉपिक है वो I think dice या कोई टॉपिक है आपका, क्योंकि उसके बाद फिर आप लोग के 26 जनवरी का एक वीकेंड भी है आप लोग का ना। <clears throat> तो चलिए हम लोग, अ, स्टार्ट करते हैं समरूपता वाले टॉपिक को। देखिए जब हम बात करते हैं एनालॉगी के टॉपिक की, तो एनालॉगी के टॉपिक में आपके तीन टाइप के क्वेश्चन आते हैं। एक आता है लेटर से रिलेटेड, एक आता है आपका और एक नंबर से। अगर आप लोग को नंबर के क्वेश्चंस को हल करना है, अगर आप लोग को नंबर के क्वेश्चंस को हल करना है तो आप लोग को स्क्वायर हो गया, क्यूब हो गया, हाँ प्राइम नंबर क्या होते हैं, ये सारी चीजें पता होनी चाहिए अच्छे से। हाँ खुश रहो बेटा किट्टू, खुश रहो, खुश रहो। हाँ वेरी गुड आफ्टरनून, हाँ very good afternoon Abhishek creation and all that, ठीक है। कैलेंडर भी कराऊंगा बेटा अगले वीक में ही, कैलेंडर मतलब इसी वीक में कराऊंगा आप लोगों को, टेंशन बिल्कुल मत लीजिए।
तो अब लेटर की जब हम बात करते हैं तो लेटर के केस में वॉवेल, कॉन्सोनेंट, एक तो ये बेसिक सी चीज है, या तो लेटर इंक्रीज हो रहा होगा, सपोज मान लो ए के नीचे अगर सी लिखा हुआ है, इसका मतलब दो बढ़ रहा है, या तो लेटर इंक्रीज होगा या तो लेटर डिक्रीज होगा, बढ़ेगा या घटेगा, इस तरीके से, ठीक है, डन है। वर्ड की जब हम बात करते हैं तो वर्ड के केस में बहुत सारी चीजें हैं, आप लोगों को कैपिटल से याद होनी चाहिए, आप लोगों को करेंसी याद होनी चाहिए। जब आप इन सारी चीजों को याद रखते हो तब जाके आप बड़े आराम से क्वेश्चंस निकाल पाते हो। क्या आप सभी साथियों ने SSC एमटीएस हवलदार के फॉर्म को भर दिया है? <clears throat> एक बार कमेंट करके बताइए, क्या आप सभी साथियों ने एमटीएस के फॉर्म को फिल कर दिया है? हाँ <clears throat> हाँ बिल्कुल। एक क्वेश्चन है, क्या है पूछ लो फिर स्टार्ट करते हैं, ठीक है। चलिए, आपने अगर ऐप डाउनलोड नहीं किया अभी तक तो ऐप डाउनलोड कर लीजिए बिना कुछ सोचे हुए। अगर आपने SSC adda247 YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे फटाक से क्या कर लें, सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। और आज के सेशन का, हाँ जी, शाम छः चौवालीस घंटे की सुई मिनट की सुई दोनों के बीच का कोण बिल्कुल निकाल देते हैं। चलो छह बज के चौवालीस मिनट का कोण पूछा है बच्चे ने, चलो ये खत्म हो जाए टाइमर। <clears throat> सर एमटीएस का फॉर्म बारह लेवल एंड दस लेवल दो, मतलब बारह लेवल दस लेवल टेंथ के ऊपर ही होता है बेटा। हाँ ओके बेटा सुमित अग्रवाल। चलो इधर देखो, <clears throat> एक क्वेश्चन आया है कि सर छह बज के चौवालीस मिनट का एंगल फाइंड आउट करके बता दीजिए। तो एंगल बराबर याद है आप लोग को, मैंने अभी क्लॉक कराया था, एंगल बराबर eleven upon two into minute. तो मिनट कितना दिया है चौवालीस, और ये डिफरेंस का साइन है R into thirty, R into thirty, इसको हल करना था। तो ग्यारह बटे दो गुणे चौवालीस, <clears throat> चौवालीस अंतर का चिन्ह है, घंटे कितने हैं छह गुणे तीस, ये रहा। तो दो से काट देंगे तो बाईस और ये छह तिया अट्ठारह। तो अब यहाँ देखो <clears throat> बाईस एकम बाईस का दो, फिर आ, दो हाथ से लगे बाईस एकम बाईस और दो चौबीस, दो सौ बयालीस माइनस एक सौ अस्सी, I think बासठ आएगा ना। देखो यहाँ से बयालीस और यहाँ से बीस, तो बासठ हो जाएगा, ठीक है ना। दो ये हो गया, चौबीस में से अट्ठारह, छह चौबीस, बासठ। एक तो ये आंसर आया। अब यहां पर बेटा ये तो कहीं लिखा नहीं था, ये तो कहीं पर लिखा नहीं था <clears throat> कि आप लोग का इनर वाला निकालना है या आउटर वाला निकालना है, तो इसलिए आपका ये हो जाएगा बासठ, ठीक है। अगर आपसे मान लो दूसरा वाला पूछ ले, मतलब ये तो हो गया, इसे हम बोलते हैं आंतरिक कोण, इसे क्या बोलते हैं मेरे दोस्तों, आंतरिक कोण बोलते हैं। तो बाह्य कोण क्या होता है, बाह्य कोण क्या होता है, तो 360 माइनस बासठ डिग्री कर दो तो ये हो जाएगा 298। क्या हो जाएगा 298, ये हो जाएगा ना, देख लो। हाँ दस ही हो जाएगा तो पैंतीस में छह उनतीस, टू नाइनटी एट डिग्री। ये था, जिस भी बच्चे ने ये पूछा था उसका सॉल्यूशन मैंने प्रोवाइड कर दिया। चलिए अब आ जाइए क्वेश्चन पे। यहां देखिए, यहां पर बोला है दो को बोला गया है आठ, दो को बोला गया है आठ, अच्छा जी, पांच को बोला गया है पचास। क्या यहां ऐसी सोच नहीं हो सकती देखो कि अगर हम दो का स्क्वायर करके इंटू दो कर दें तो दो का स्क्वायर चार गुणे दो बराबर कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। ऐसे यहाँ देखो पांच का स्क्वायर गुणे दो तो पच्चीस, पच्चीस गुणे दो बराबर कितना हो जाएगा, पच्चीस गुणे दो बराबर कितना हो जाएगा, पचास हो जाएगा। तो ऐसे यहाँ पर कर सकते हैं दस का स्क्वायर गुणे दो तो दस का स्क्वायर कितना हो जाएगा, सौ, और गुणे दो कर देंगे कितना आ जाएगा, दो सौ आ जाएगा। अब देखो यहाँ पता है गलती क्या हुई है आप लोगों से, हाँ यहाँ पर कई सारे लोगों ने सबसे पहले जो आंसर किया था, सबसे पहले जो आंसर किया था वो एक हजार किया था, और उसका कारण मैं बताता हूं आप लोग को। आपने सोचा कि सर दो का क्यूब कर देंगे तो आठ बन जाएगा, तो ऐसे दस का क्यूब कर देंगे तो एक हजार बन जाएगा। ये बताओ कितने लोगों ने यही सोचकर आंसर किया था पहले, क्योंकि गलत तो बहुत लोगों का हुआ है। <clears throat> हाँ बेटा
अगर यहाँ पर ये लिखा
ठीक है, डन है।
ए
अच्छा सोनू, हाँ यही किया था ना गलती, देखो देखो देखो, हम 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 अब बाकी अब तो कुछ लोग आप सामने आएंगे ही नहीं। हाँ मेरा सही था, दो सौ ही था भालू का। हाँ अंशु चालीस, चलो कोई बात नहीं, अब तो छोड़ दिया आप लोगों ने कहा तो। अगला क्वेश्चन निकालिए और बताइए। हेलो हेलो मेरे दोस्तों, हेलो, जल्दी से निकालिए और बताइए इस प्रश्न का क्या उत्तर बनेगा। जल्दी से निकाल करके बताइए इस प्रश्न का क्या उत्तर बनेगा, जल्दी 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 से निकाल करके बताओ,
ऑल वाली कंडीशन ऐसे होती है, सभी वाली कंडीशन उस कंडीशन में
जल्दी जल्दी निकालो और बताओ मेरे दोस्तों, जल्दी जल्दी निकालो, फटाफट निकाल करके बताइए इसका क्या रिस्पॉन्स बनेगा, जल्दी जल्दी।
सारे बच्चे मान लेते हैं तो जहाँ सारे ए बी हैं वहाँ सेकंड वाली कंडीशन ये क्या हो जाएगी आपकी ए आर बी क्या हो जाएगा?
चलो बहुत सही, आ जाओ यहां पर।
ये दिख रहा है कि अगर हम 12 का 5 गुना कर दें तो 12 पंजे 60 और प्लस 5 कर देंगे कितना हो जाएगा, पैंसठ हो जाएगा। तो ऐसे 15 गुणे 5 कर दें तो 15 पंजे पिचहत्तर और प्लस 5 कर देंगे तो कितना आ जाएगा, 80 आ जाएगा। पंद्रह पंजे पिचहत्तर और प्लस 5 कर देंगे तो 80 आ जाएगा। बिल्कुल सही जवाब आ रहा है आप सभी साथियों का, सभी मित्रों का। अगला क्वेश्चन निकालो। अगर सिग्नल यातायात से संबंधित है, मतलब हम लोग <clears throat> signal का यूज कहाँ पे करते हैं, ट्रैफिक को कंट्रोल करने के लिए, ट्रैफिक को मैनेज करने के लिए। तो सेम इसी तरीके से पूछा है कि हम क्या आ, डैम का इस्तेमाल रिवर को कंट्रोल करने के लिए करते हैं, डोर का इस्तेमाल घर को मैनेज, लेंस का इस्तेमाल लाइट को, या ब्रेक का इस्तेमाल व्हीकल को। अब ये ऐसा ही रिलेशन <clears throat> आप देखो किस वाले में बन रहा है, ध्यान से समझो। ट्रैफिक को कंट्रोल करने के लिए सिग्नल का इस्तेमाल किया जाता है, ट्रैफिक को कंट्रोल करने के लिए, ट्रैफिक को व्यवस्थित करने के लिए सिग्नल का यूज करते हो आप लोग, इस बात को समझ के चलो। तो अगर आप लोग ट्रैफिक को कंट्रोल करने के लिए सिग्नल का इस्तेमाल करते हैं तो क्या नदी को कंट्रोल करने के लिए बांध? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। आगे देखो, अभी देख लेते हैं। घर को डोर, घर को कंट्रोल करने के लिए डोर का नहीं, <clears throat> light को कंट्रोल करने के लिए क्या हम ऐसा कह सकते हैं व्हील को, व्हील को रोकने के लिए, हाँ व्हील को रोकने के लिए हम ब्रेक का इस्तेमाल करेंगे। पहिया, जैसे पहिया घूमता रहता है उसको रोकने के लिए हम किस चीज का इस्तेमाल करेंगे, तो उसके रोकने के लिए हम ब्रेक लगाएंगे तो वो पहिया क्या हो जाएगा, रुक जाएगा। सेम उसी तरीके से इसे ट्रैफिक को जैसे हम सिग्नल दिखा देंगे, मान लो हमने रेड सिग्नल कर दिया तो ट्रैफिक आता हुआ रुक जाएगा आप लोग का। हाँ लेकिन सोनू कुछ कह रहे, हाँ अच्छा, तो ये नदियों को, नदियों के जल को रोकने के लिए ए ऑप्शन क्यों नहीं होगा, कई लोग पूछ रहे हैं। हाँ हम्म बिल्कुल। अब यहां पर देखो हम लोग ना जैसे जो डैम बनाते हैं, जैसे जो हम लोग डैम बनाते हैं, अब मुझे ये बताओ क्या हम डैम का इस्तेमाल नदी को रोकने के लिए करते हैं? नहीं, डैम का इस्तेमाल हम लोग पानी को रोकने के लिए करते हैं, पानी को एकत्रित करने के लिए कहते हैं। क्या कभी आपने ये सुना कि आ, किसी बांध में गंगा नदी को रोक लिया गया? ऐसा कहीं सुना? किसी बांध में जमुना नदी को रोक लिया गया, कहीं ऐसा सुना आपने? बताइए। हाँ रिवर की जगह, बिल्कुल सही, सक्कू उर्फ एसएससी लवर। हाँ जी, अभी बात सही आई।
सही पकड़े हैं, समझ गए ना। कहीं ऐसा सुने हो तुम लोग भैया कि तुम लोग अपने मोहल्ले में जो है <laughs> गंगा नदी को रोक लिए, बांध बना दिए, चार ठो ईंट रखे और ऐसे सीमेंट मार के कि लो भैया बांध तैयार है हमारा। सब लोग मिलकर के एक बार सेशन को लाइक कर दो जिन्होंने अभी तक लाइक का बटन प्रेस नहीं किया है मेरे दोस्तों। चलो यहां आ जाओ। सी डी को अगर चौंतीस कहा है तो ए बी को क्या कहा जाएगा? सी डी आप लोग का क्या है? सी की प्लेस वैल्यू क्या होती है? सी की प्लेस वैल्यू क्या होती है? तो सी की प्लेस वैल्यू तीन और डी की प्लेस वैल्यू चार, तो इसलिए ये चौंतीस है। तो ए और बी की जब हम बात करेंगे तो एक और दो यानी बारह आएगा। देखो गलती हो इसलिए इक्कीस भी लिखा हुआ है यहां पर। अगला निकालो। अगर बालू जो है यानी सैंड जो है वो रेगिस्तान यानी डेजर्ट से रिलेटेड है, सेम चीज है, सेम रिलेशन ढूंढो किस वाले ऑप्शन में दिखाई दे रहा है सेम रिलेशन। हाँ रसगुल्ला क्वेश्चन, सही बात है। <laughs> बताइएगा। हाँ बिल्कुल सही पकड़े हो बेटा, रिकॉर्डेड क्लास ही तो चलती रहती है तुम लोग की। और मुझे अच्छा एक चीज का जवाब दे देना आप लोग, हम कह रहे हैं क्लास रिकॉर्डेड है, लाइव है, आप बताओ आप अगर कोई चीज पढ़ने आए थे, आपको कोई चीज पढ़ाई जा रही है तो उससे क्या फर्क पड़ता है कि क्लास लाइव ली जा रही है या रिकॉर्डेड ली जा रही है? इसका भी जवाब दे दो। <clears throat> तो आप लोगों ने कहा डी आंसर, ओके। पानी और समुद्र, चलो देखते हैं यहाँ पर। देखो जिस तरीके से रेत जो है वो रेगिस्तान में मिलता है, रेत जो है वो रेगिस्तान में मिलता है, ठीक है। तो रेत तो वो चीज कहाँ मिलती है? रेगिस्तान में। तो समुद्र क्या पानी में मिलता है? नहीं। तालाब क्या पानी में मिलता है? नहीं, उल्टा लिखा है। खाना क्या धुआं में मिलता है? नहीं। हाँ, पानी जो है वो समुद्र में मिलता है, बिल्कुल से रिलेशन समझ रहे हो ना। अगर आपसे पता है यहां गलती क्या होगी, <clears throat> हाँ अच्छा सोनू, चलो तुम्हारी तो कुटाई करूंगा मैं। चलो मेरी बात समझो। तो जिस तरीके से रेत जो है वो रेगिस्तान मिलता है, तो सेम उसी तरीके से पानी जो है वो समुद्र में मिलता है। पानी पानी हो गई ना, हाँ चलो चलो बहुत सही, हम समझ रहे हैं, पानी पानी।
अभी जस्ट मैंने एक रिलेशन बताई थी और आपको वहाँ पर और
चलो जल्दी जल्दी निकालो। हाँ बेटा सबको, सोनू तुम्हारी तो कुटाई करेंगे हम, घर से ऐसे आएंगे, देखो ऐसे बिल्कुल ऐसे आएंगे, फोन में बिल्कुल घुस के आएंगे और तुम लोग की कुटाई करके चले आएंगे।
नो वाली कंडीशन
चलो अगला क्वेश्चन देखो, तैंतीस से अड़तीस क्या बोला है मेरे दोस्तों? तैंतीस से अड़तीस, देखो तैंतीस से अड़तीस है, तो तैंतीस और पांच अड़तीस बोल सकते हैं। अब ये देखो सत्रह और सत्रह और कितना हो जाएगा सात, तीन चार सात, सत्रह सात चौबीस हो गया, दस और दस बीस हो गया, बारह और पाँच सत्रह, बारह और छः अट्ठारह हो गया, और तेरह और पाँच अट्ठारह हो गया। तो आपका आंसर डी वाला हो जाएगा, अगेन डी, यानी तीन कॉन्टिन्यूअस क्वेश्चंस का आंसर डी आ गया हमारा, थ्री कॉन्टिन्यूअस क्वेश्चंस का आंसर डी आ गया। अब ये देखो लेटर से, अभी तक हम नंबर कर रहे थे, वर्ड कर रहे थे, अब आपके सामने लेटर का क्वेश्चन आ चुका है, निकाल करके बताइए क्या आंसर बनेगा इस क्वेश्चन का। हाँ बोला है ओ आर एस को अगर एन क्यू आर कहा है तो जी एच के को क्या कहा जाएगा। तो ये क्वेश्चंस ना बेटा बिल्कुल कोडिंग डिकोडिंग की तरह हल करो, बिल्कुल कोडिंग डिकोडिंग की तरह। क्या करो, इसके नीचे इसको लिख दो, इसके नीचे इसको लिख दो और फिर सॉल्व करो। देखो ओ ओ आर और एस, इसको बोला है एन क्यू और आर, ये रहा। तो आपसे पूछा है जी एच के को क्या कहेंगे, जी एच के को क्या कहेंगे। इधर देखो तो 15 में से 14 माइनस एक, 18 में से माइनस एक और 17 में उन्नीस में से माइनस एक अट्ठारह, सब में माइनस एक माइनस एक माइनस एक, तो माइनस एक माइनस एक और माइनस एक कर दें तो के से हो जाएगा जे, यहाँ पर जी एच और यहाँ पर एफ, तो F G J, F G J बोले तो ऑप्शन नंबर ए आ रहा है। क्या बात है, आप सबने बिल्कुल परफेक्ट आंसर बोला है और सबका आंसर बिल्कुल सही आ रहा है। इसका आंसर क्या बन जाएगा, बिल्कुल सही शिवानी बेटा, बिल्कुल सही मुस्कान मिश्रा, सभी लोग का आंसर बिल्कुल सही आ रहा है। अगला क्वेश्चन देखिए, निकालिए। दुख अगर काला है, बाप रे, दुख अगर काला है तो भैया बाकियों का रंग ढूंढ के दिखा दो। पिंक क्या गुलाबी है? हाँ लाडली रॉट बेटा जल्दी से आंसर निकालो। वैष्णवी, अवनी, तनु, हाँ हेमंत, अमित पटेल, किट्टू, कार कलेक्शन, हाँ जी, सलोनी, नैनू, हाँ जी, एक बार नैनू बोलना। चलिए चलिए, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, जल्दी से निकालो और बताओ इसका क्या आंसर आएगा तो मेरे शेरों। अच्छा मैं भी हूं अंशु पटेल, हाँ बेटा चलो यहां आ जाओ। क्या होगा? सी। कुछ लोग बी कह रहे हैं, कुछ लोग बी कह रहे हैं, कुछ लोग सी कह रहे हैं। अब डिसाइड कर लो कि बी लगाना है कि सी लगाना है। देखो जिस तरीके से आ, दुख और काला रिलेट कर रहा है, तो लाल और हरा ये तो दोनों रंग हो गए, मतलब इसका तो कोई मतलब ही नहीं हुआ। हाँ पिंक पेंसिल, पिंक और पेंसिल का कोई मतलब है नहीं भैया, पिंक और पेंसिल का भी मतलब नहीं है। आ, तो सेम उसी तरीके से जैसे आ, डेंजर ग्रीन, डेंजर क्या ग्रीन को रिप्रेजेंट करता है? जहां पर हरा सिग्नल होता है मतलब एवरीथिंग is fine now, आप बढ़ते रहो चलते रहो, ऐसा होता है ना। हरे का मतलब क्या होता है? हर चीज में आपको परमिशन है, इसका मतलब ये हो चुका है, इसका मतलब ये भी गलत कर दो। तो रैंक का मतलब स्टार। आपने देखा होगा ना, चाहे पुलिस वुलिस की जब हम बात कर लें, जब हम पुलिस वुलिस की बात करते हैं तो उसमें जैसे जैसे आपकी रैंक बढ़ती है वैसे वैसे आपके, अ, जो सोल्जर्स पे स्टार्स बढ़ते हैं वो बदलते जाते हैं, बढ़ते जाते हैं। तो इसका मतलब, अ, पदवी, जैसे दुख, अ, रिप्रेजेंट करता है ब्लैक एनवायरनमेंट को कि भैया बहुत ज़्यादा दुख है तो सब कुछ, हाँ वो गाना नहीं है जग सोना सोना लागे, जग सोना सोना लागे, हाँ वही वाला हाल हो जाएगा। तो वही वाली हाल यहाँ पर था, ठीक है। तो काला काला गाना जग सोना सोना हो गया यहाँ पर। अगला क्वेश्चन, हाँ यूपीएससी और ममता, हाँ ठीक है, हाँ शिवानी <laughs> कोई रहे न जब अपना ना, मेरा नाम बोल दिया करो। अरे बाप रे, अच्छा गुंडागर्दी, मेरा नाम बोल दिया करो। तो इधर देखो तिरालीस से छाछठ माइनस कर दे तो देखो ये है तीन और ये है तेईस, तो अगर मैं इक्यानवे में तेईस जोड़ दूं तो तीन और चार नौ दो ग्यारह, एक सौ चौदह है ना, ये लो। यानी क्या डिफरेंस का गेम है ये वाला? बिल्कुल सही है, ये गेम पूरा का पूरा डिफरेंस से रिलेटेड। अगला बताइएगा एमपीक्यू, सब लोग मिलकर के एक बार सेशन को लाइक कर दीजिए,
डायग्राम मेन डायग्राम हम बार बार डायग्राम
जल्दी जल्दी निकाल करके बताइए इसका क्या आंसर आएगा, जल्दी जल्दी निकाल करके बताइए इसका क्या आंसर आएगा, फटाफट सारे के सारे मित्र हमारे बताएंगे।
बुक ये ग्रीन वाले कब ये ग्रीन वाले क्या बुक
हाँ दीपक देख लिया बेटा, दीपक ऑफिशियल देख लिया, हेमंत
और बुक सर्कल आपस में कहीं पे कॉमन होता है?
Thank you बेटा, thank you. चलिए यहां आ जाइए, यहां पर बोला है M P Q, M P Q, M P Q, M P Q, यहां पर बोला है J M N, J M N. तो आपसे पूछा है के एस वी को क्या कहा जाएगा, के एस वी को क्या कहा जाएगा। तो देखो इधर देखो दस, तेरह में से तो माइनस तीन, इसमें भी माइनस तीन, इसमें भी माइनस तीन, तो माइनस तीन, माइनस तीन और माइनस तीन, तो ग्यारह में से तीन चला जाएगा तो कितना हो जाएगा आठ, उसके बाद उन्नीस तो सोलह और बाईस तो उन्नीस सौ तीन बाईस, तो ये H P S, H P S बोले तो ऑप्शन नंबर क्या आ रहा है डी। यानी जो पूरे क्वेश्चन में सीरीज चल रही थी वो माइनस थ्री, माइनस थ्री और माइनस थ्री की चल रही थी। हाँ ठीक है ना। चलो, यानी जब भी कोडिंग डिकोडिंग का मतलब ये लेटर में आता है तो आप तुरंत इसे कोडिंग डिकोडिंग समझा करो, बस अपने सिंपल सा कॉन्सेप्ट। कोडिंग डिकोडिंग की तरह आंसर क्या करो, सब बिल्कुल सही है। सारे दोस्त यहाँ पर लाइव हैं, जितने लोग यहाँ पर देखो लगभग हम लोग हजार लोग के आसपास लाइव हैं, तो एक बार जल्दी से सब लोग मिलकर के लाइक का बटन प्रेस कर दो, जिससे लाइव और लाइक का जो रेशियो है जो बहुत ज्यादा डिफरेंस में चल रहा है वो सेम हो जाए। <clears throat> हाँ हाँ कल्पना बेटा, चलो। हम्म चलो, बोला है जिस तरीके से डॉल्फिन जो है वो क्लिक, मतलब डॉल्फिन के बोलने का जो साउंड होता है वो क्लिक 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 इस जैसे होता है, ठीक है। हाँ, तो सेम इसी तरीके से जैकॉल जो सीआर होता है वो कैसे बोलता है, हू, ऐसे सुना होगा ना सीआर की आवाज जो होती है हाउ करके ना, इस टाइप से एक आवाज करता है सीआर। अब सीआर चीखता तो है नहीं, हाँ, कि शेर की तरह दहाड़ना शुरू कर दे, चिचियाना भी नहीं करता है, मिमियाना भी नहीं करता है, तो हाउल हूँ सुना होगा ना एक आवाज रात वगैरह में, जो गांव के आसपास के लोग हैं जो प्योर गांव में रहते हैं, जब उनके गांव में सियार आता है तो उन्होंने देखा होगा कि बहुत, एक तो देखने में बिल्कुल जो है आपका आ, कुत्ते के जैसे ही लगता है सियार भी, ठीक है। हाँ, तो आपका आंसर क्या बन जाएगा, डी वाला बन जाएगा। क्लियर है सभी को? चलो हाँ, सब लोगों ने फॉलो कर लिया ना, फॉलो कर लो, नहीं तो ये बता दो सबको। तो हेमंत यहाँ पे क्या है आईडी, लिंक विंक डाल दो। चलो देखो, सही बात वापस बताओ <laughs> कैसे करता है सीआर, कूटेंगे तुमको सोनू, तुम बताना तो सोनू कैसे करता है सीआर। हाँ सक्कू सर मैंने नहीं देखा, नहीं देखा, आज ही सर्च कर लो अभी जैकॉल, पिक्चर ऑफ जैकॉल या साउंड ऑफ जैकॉल कर लो। हाँ चलिए लो, राज ने तो सियार और उसके पीछे शेर भी भेज दिया कि सियार आगे भागेगा जब शेर उसके पीछे होगा। चलो देखो यहाँ पर जिस तरीके से ट्रक क्या है, एक वाहन है, ट्रक क्या है, एक वाहन है, तो क्या कार रोड है? अच्छा, ट्रक जो है वो व्हीकल के अंदर आता है, ट्रक क्या होता है वो व्हीकल के अंदर आता है, व्हीकल के अंदर आता है। तो सेम इसी तरीके से क्या कार रोड के अंदर आती है, रोड क्या पत्थर के अंदर आता है, स्कूटर क्या टायर के अंदर आता है, हरा रंग के अंदर आता है। इसका मतलब आपका आंसर डी वाला बन जाएगा कि जिस तरीके से वाहन में ट्रक काउंट किया जाता है तो कलर में हरा रंग काउंट किया जाता है, कलर में हरा काउंट किया जाता है। हाँ जी बेटा क्लियर हुआ सभी को? चलो अगला क्वेश्चन आप लोग की स्क्रीन पर है। अगर 446 आपका 443 से रिलेट कर रहा है तो 552 किससे रिलेट करेगा? जी बेटा जल्दी जल्दी निकालो एक बार तो सभी लोग। हाँ thank you बेटा आशुतोष प्रजापति जी। बेटा तुषार, इसके लिए मैंने आप लोगों को बता रखा है, कोडिंग वाली क्लास देख लेना। हाँ जी, अच्छा सोनू का निकनेम पकौड़ी है, ये मुझे नहीं पता था। चलो तो कोई आदमी पकौड़ा रख देते हैं हम लोग। पांच सौ उनचास, देखो आपने यहां देखा four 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 six four four three, इसका मतलब यहां पर थ्री का डिफरेंस है। तो आपसे पूछा है फाइव फाइव टू, तो यहां पर अगर हम थ्री का डिफरेंस लेंगे तो फाइव फोर नाइन हो जाएगा। फाइव फोर कितना हो जाएगा मेरे दोस्तों, बी आंसर बन जाएगा, फाइव फोर नाइन बन जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, एच ई आर को अगर एस वी आई कहा है, क्या एच ई आर को अगर एस वी आई कहा है तो निकाल करके बताना है। निकालिए और बताइए इसका क्या आंसर आएगा। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन आप लोग की स्क्रीन के सामने आ चुका है। तो बस टाइम अप होने वाला है, देखो यहां पर, और आप लोग का इसी तरीके से टाइम अप हो चुका है नाउ। चलिए देखिए, तो यहां पर बोला है एच ई और आर, एच ई और आर को बोला है एस वी और आई, तो आपसे पूछा है M E T, M E T. अगर आप याद करो, आप लोग को अपोजिट लेटर्स याद हैं सारे, आप लोग को सभी अक्षरों के विपरीत अक्षर अपोजिट लेटर्स याद हैं। अगर याद है तो देखो यह दिख रहा होगा, एच का अपोजिट क्या है मेरे दोस्तों, एस है, ई का वी है, आर का आई है। तो ऐसे एम का अपोजिट क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा, ई का वी हो जाएगा, टी का G, N V G, N V G. कितने लोग का यही आ रहा है बताइए, याद है ना? हाँ याद है सब लोग का अपोजिट याद करने का तरीका बता रखा है। C F I L O U L O R U X, ये आपका प्लेस वैल्यू तीन छह नौ बारह पंद्रह अठारह इक्कीस और चौबीस, ये प्लेस वैल्यू याद करने का तरीका बता रखा है आप लोग को, और बाकी अपोजिट याद करने की तो पूरी एक बढ़िया सी ट्रिक बता रखी है। ठीक है, चलो ये प्लेस वैल्यू याद करने का तरीका था। अगला देखो, निकालिए और बताइए तो इसका क्या रिस्पॉन्स आएगा। सभी दोस्त जी जल्दी से निकालिए। बहुत सही, सारे लोग मिलकर के एक बार सेशन को लाइक कर दीजिए जिन्होंने अभी तक लाइक का बटन प्रेस नहीं किया। लाइक और शेयर कर दिया करो बेटा आप लोग। आप लोग की जो आप लोग का जो एक काम बनता है वो यही बनता है कि आप लोग सेशन को लाइक और शेयर करते रहो, बाकी सारा हम पे छोड़ दो। चलिए देखिए, अगर 143 को 11 बोला है और 437 को क्या बोला है, 19 बोला है, तो 13 किससे रिलेट करेगा? हाँ
फिर आगे दिया है ऑल खाली
ठीक है बेटा, 221 सोनू पुरी बता रहे हैं। ओके सोनू, ठीक है, सत्रह इंटू तेरह बराबर दो सौ इक्कीस सोनू ने बताया। बाकी लोग बताइए, बाकी लोग बता दो। सोनू ने तो आंसर कर दिया है, बाकी लोग गुड आफ्टरनून बेटा। खुशी हनी हाँ जी, प्रियंका सूरज, जल्दी जल्दी निकालो तो क्या आएगा, नेक्स्ट प्राइम नंबर से मल्टीप्लाई। बिल्कुल सही आंसर बताया है सोनू ने। यहां देखो, यहां पर क्या हो रहा है, तो ग्यारह है, जैसे जैसे ग्यारह है तो ग्यारह के बाद जो अगला प्राइम नंबर आएगा वो क्या आएगा, तेरह आएगा। तेरह का मल्टीप्लाई करो ग्यारह में, देखो तेरह कम तेरह का तीन, फिर एक हासिल लग गया, तेरह कम तेरह और एक चौदह, एक सौ तैतालीस। यानी अगले वाले प्राइम नंबर का मल्टीप्लाई करना है इसमें, नेक्स्ट प्राइम नंबर का क्या, नेक्स्ट प्राइम नंबर का, next prime number, next prime number. तो प्राइम नंबर क्या होती है, अभाज्य संख्या। अभाज्य संख्या की परिभाषा क्या होती है, अभाज्य संख्या वो संख्या होती है जो या तो खुद से भाग होती है और या तो एक से, या ऐसे संख्या जिसके केवल दो फैक्टर हो, एक तो वो खुद हो और एक आपका क्या हो, एक हो, तो वो कहलाती है हमारी अभाज्य संख्या। ठीक है, चलो अब समझना। तो सेम इसी तरीके से अगर हम ये देखें चार सौ सैंतीस कैसे आया है, तो उन्नीस का गुणा किससे किया गया, उन्नीस के बाद अगला इक्कीस तो आएगा नहीं, तेईस, तो उन्नीस का तेईस से, तो देखो ना उन्नीस तिया सत्तावन का सात, फिर पाँच हासिल उन्नीस अड़तीस, अड़तीस और पाँच तिरालीस। तो ऐसे अब तेरह के बाद अगला प्राइम नंबर क्या आएगा, सत्रह आएगा, क्योंकि पंद्रह प्राइम नंबर नहीं है, पंद्रह प्राइम नंबर नहीं है, तो सत्रह तिया इक्यावन का एक, फिर पाँच हासिल लग गया, सत्रह कम सत्रह और पाँच बाईस, यानी दो सौ इक्कीस आ जाएगा। To to one option number क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। <clears throat> अब बताइए किसी को कोई समस्या यहां तक, यहां तक कोई समस्या हो तो बता दे, नहीं तो अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट निकालिए। अगर 26 को छह सौ उनचास कहा है तो 34 को क्या कहा जाएगा, 34 को क्या कहा जाएगा? सब लोग कमेंट करके लॉजिक बताइएगा। हाँ चलो चलो जल्दी जल्दी निकालो सब लोग मिलकर के, तो सभी लोग मिलकर के जल्दी से निकालिए और बताइए इसका क्या आंसर आएगा। जल्दी से निकालिए मेरे सिरों।
बताइएगा बस भाई आंसर भी यही है। पहले कह रहे ये प्राइम
चलो बताओ जल्दी जल्दी। हम्म बी आएगा पक्का, सोच लीजिए। चलो देखो यहां पर, यहां पर आपसे बोला गया है, यहां पर आपसे बोला गया है 26 को आप बोला छह सौ उनचास, क्या लग रहा है आप लोगों को? आप लोग आंसर कर रहे हो 1121, पक्का सोच लीजिए, दोबारा मौका नहीं मिलेगा जी। ओके, तो आप लोग कह रहे हो कि अगले वाले नंबर या पिछले वाले नंबर से मल्टीप्लाई कर दिया जाए। अच्छा, अब यहां देखो, अगर हम इस 26 को देखें तो अब इसमें उनचास है, तो आप लोगों ने कहा कि सर अगर हम इसके एक पीछे वाले नंबर से मल्टीप्लाई कर दें तो कर दो, तो 25 छक्का डेढ़ सौ का मतलब ये 15 हासिल लग गया, 25 दूना 50, 50 और ये हो जाएगा 650। हाँ, 25 दूना 50, दस साठ पाँच पैंसठ, यहां तक हो गया। लेकिन यहां लाना है छह सौ उनचास, इसका मतलब पिछले वाले नंबर से मल्टीप्लाई करके माइनस एक कर दो, तो माइनस एक कर देंगे तो your answer will be छह सौ उनचास आ जाएगा। तो ऐसे ही चौंतीस गुणे चौंतीस गुणे कितना हो जाएगा, तैंतीस हो जाएगा, चौंतीस गुणे तैंतीस और माइनस एक हो जाएगा, चौंतीस गुणे तैंतीस और माइनस एक हो जाएगा। तो यहाँ पर देखने की कोशिश करो तो कर देते हैं मल्टीप्लाई। देखो चौंतीस गुणे तैंतीस अगर हम लोग करें तो चार तिहाई बारह का दो, फिर एक हासिल लगा, तीन तिरिक का नौ, बारह, बारह और एक तेरह, तेरह और नौ कितना हो जाएगा, तेरह दस तेईस, बाईस, बाईस का दो, फिर दो हासिल लग गया, तीन तिरिक का नौ और दो ग्यारह, ग्यारह सौ बाईस, ग्यारह सौ बाईस माइनस एक कर देंगे तो ग्यारह सौ इक्कीस आ जाएगा, ग्यारह सौ इक्कीस ऑप्शन नंबर बी आ जाएगा। क्या यही लॉजिक आया है बताइए सब लोग, क्या यही सेम लॉजिक आया है? हाँ, एक तो ये भी बन गया। क्या ये एक ऐसा और भी बन सकता था क्या? इधर देखो, अगर मैं 26 का स्क्वायर कर दूं तो 26 का स्क्वायर करेंगे तो छह छक्का छत्तीस, छह, फिर तीन हासिल लगा, छह दूनी बारह, छह दूनी बारह, चौबीस और चौबीस और तीन सत्ताईस, सात, फिर दो हासिल लगा, दो दूनी चार और दो छह, छह सौ छिहत्तर। अब छह सौ छिहत्तर में से अगर हम कितना घटा दें, कितना घटा दें, तो अगर हम लोग यहाँ पे छह है और यहाँ नौ लाना है, कितना घटा दें, छः, छब्बीस घटाएंगे तो बनेगा नहीं, सत्ताईस, सोलह में से सात गया नौ, ये कितना हो गया आपका, छह में से दो गया चार, और ये हाँ ठीक है। एक तरीका ये भी था कि आप जो नंबर लिखा है उसका स्क्वायर करके उससे अगला वाला नंबर माइनस कर दो। एक लॉजिक ये भी था कि जो नंबर लिखा हुआ है, जैसे ये देखो मैंने कहा 26 का स्क्वायर और माइनस सत्ताईस कर देंगे तो आपका आंसर छह सौ उनचास। तो ऐसे चौंतीस का स्क्वायर माइनस पैंतीस कर देंगे तो भी ग्यारह सौ इक्कीस ही आएगा। पॉइंट समझ गए? दो दो लॉजिक मैंने आप लोग को बता दी। डन है। अगला चलो, इसे कहते हैं कॉन्सेप्ट और चीजें, ठीक है। अगर आप सब लोग बेटा SSC एमटीएस का फॉर्म भर चुके हो, हाँ ठीक है ना, तो आप सब लोग एक काम करो, तुरंत जाके SSC एमटीएस के महापैक से जुड़ जाइए मेरे दोस्तों। हाँ चलो यहाँ आ जाओ बेटा। अगर आप लोगों ने SSC एमटीएस का फॉर्म नहीं भरा है तो भर दो बेटा जाकर के, क्योंकि 12,523 पोस्ट हैं इस बार, ठीक है ना। आपका एग्जाम अप्रैल में है, अप्रैल में आपका क्या है एग्जाम है। अच्छे से तैयारी करना चाहते हो तो वाई फोर सिक्स वन इस कूपन कोड को लगाकर आप ज्वाइन कर लो महापैक। किसका? एमटीएस का महापैक, एमटीएस का, एमटीएस का महापैक, एमटीएस का महापैक ज्वाइन कर लो। बस जैसे आप ये कोड लगाओगे मात्र आठ सौ पचास रुपये में आपको अगले एक साल के लिए यह बैच मिल जाएगा, अगले एक साल के लिए यह बैच मिल जाएगा जी। हाँ बेटा वही लॉजिक था पिछले वाले का। चलो मोनिका बता रही है पाँच सौ अट्ठाईस, बी बता रहे हैं जी बेटा। हम्म चलो यहां देखो, यहां देखो सोलह को बोला है दो सौ पच्चीस। अच्छा यहां ऐसा हो सकता है क्या, इधर देखना, सॉरी दो सौ चौबीस, इधर देखो सोलह माइनस एक कर दें कितना हो जाएगा पंद्रह, पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस और माइनस एक कर दो तो ये कितना हो जाएगा माइनस एक दो सौ चौबीस हो जाएगा। ऐसे यहां देखो बाईस लिखा है, बाईस में से एक कम कर देंगे कितना आ जाएगा इक्कीस का स्क्वायर माइनस एक, तो four four one minus one कर देंगे तो फोर फोर जीरो आ जाएगा। डन है। तो ऐसे यहां कह सकते हैं, इधर देखो चौबीस है तो चौबीस माइनस एक कर देंगे तो कितना आ जाएगा तेईस का स्क्वायर और माइनस एक कर दो। तेईस की जब हम बात करते हैं मेरे दोस्तों तो तीन तिरिका नौ, तीन दूनी छः, तीन छः बारह, दो फिर एक दो चार एक पाँच, पाँच सौ उनतीस, पाँच सौ उनतीस, पाँच सौ उनतीस, पाँच सौ उनतीस माइनस एक कर देंगे तो पाँच सौ अट्ठाईस आ जाएगा। क्या ये लॉजिक ठीक है मुझे बता दो, क्या ये लॉजिक ठीक है मेरे शेरों?
हम्म, क्या ये लॉजिक ठीक लग रहा है आप लोगों को? बढ़िया, मजा आया इस लॉजिक में। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। अगला, परिमाप किसका निकाला जाता है अगर षटकोण का यानी हेक्सागन का रिलेशन अगर हम लोगों ने पेरीमीटर यानी परिमाप से कर दिया है तो निकाल करके बताइए, जल्दी जल्दी निकालिए और बताइए, सभी दोस्त निकालिए और बताइए इसका क्या रिस्पॉन्स बनेगा। जो लोग अभी तक ना जुड़े हों जुड़ जाइए। हाँ
डायग्राम देखो, डायग्राम में दिया है, डायग्राम में अब पहला बोल क्या रहा है, पहला कह रहा है कि ऑल साइन स्क्वायर साइन स्क्वायर बी वाला सर
चलो जल्दी से निकालो, जल्दी से निकाल करके बताइए इसका क्या रिस्पॉन्स बनेगा, जल्दी से निकाल करके बताइए इसका क्या रिस्पॉन्स बनेगा, जल्दी जल्दी
क्या कोई कोई दूसरा साइन स्क्वायर,
जल्दी जल्दी निकाल करके बताइए,
क्या कोई कोई दूसरा साइन स्क्वायर कर देगा
फटाफट निकालिए और बताइए इसका क्या रिस्पॉन्स बनेगा जल्दी से। चलो यहां आ जाओ, यहां देखिए, अगर हम लोग यहां पर देखने की कोशिश करें, परिमाप अगर षटकोण से रिलेटेड है, बी कुछ लोग बता रहे हैं बी सर्किल सर्कमफेरेंस से रिलेटेड है, और कुछ लोग ये बता रहे हैं कि सर पेरीमीटर समचतुर्भुज यानी रोम्बस से रिलेटेड है। अब मुझे खुद डिसाइड करके आप लोग बता दो, क्योंकि आप लोग के ही दो दो आंसर आ रहे हैं। हाँ गुड इवनिंग बेटा, गुड इवनिंग। अब लो भाई साहब, यहाँ तो कुछ लोग ऐसे हैं, विवेक सी बता रहे हैं अब आंसर। हाँ हम्म बेटा, टाइम इतना कलर, इसमें दिक्कत कुछ नहीं होनी चाहिए। आप अपने मोबाइल की ब्राइटनेस कम कर लो अगर आपको ज़्यादा लगती है तो। जी ठीक है, चलो देखो यहाँ पर बोला है जिस तरीके से देखो परिमाप जो है पेरीमीटर किसका निकालते हैं हम लोग, हेक्सागन यानी षटकोण का निकालते हैं। सेम आ, हम लोग क्या करते हैं, लंबाई की चौड़ाई नहीं निकालते, ये वाली बात तो बिल्कुल गलत है। उसके बाद सर्किल की रेडियस नहीं निकालते, त्रिज्या नहीं निकालते, सर्किल की परिधि निकालते हैं या पेरीमीटर रोम्बस का, तो ये भी गलत कर दो, आपका आंसर बी वाला लगा लो। क्या लगा लो, बी वाला फाइनल कर लो। ठीक है मेरे दोस्तों जी, बी वाला के वृत्त की परिधि ज्ञात करते हैं ना हम लोग, वृत्त की परिधि ज्ञात करने की कोशिश करते हैं। हाँ डन है परिमाप। चलो पैंतालीस अगर बीस से रिलेट कर रहा है, इस क्वेश्चन को ध्यान देना, ये क्वेश्चन थोड़ा सा डिफरेंट है, थोड़ा सा अलग है लेकिन आसान सा है। हाँ ठीक है, चलो ध्यान से देखो, अगला क्वेश्चन देखिए और बताइए। हाँ देखो, अगर आप चाहते हो बेटा कि आप सब लोग का जीडी में सिलेक्शन हो जाए तो आप जितना ज्यादा स्कोर करोगे, 160 में से अगर आप कोशिश करो 130 प्लस लेकर आओ, 130 नंबर अगर आपके बन रहे हैं तो आप बड़े आराम से सब कुछ कर सकते हो, ठीक है। हाँ इधर देखो, यहां पर जो ये 45 लिखा हुआ है इससे 20 बनाया है, इसका मतलब चार गुणे पांच बराबर कितना हो जाएगा 20, तो चार गुणे छह बराबर कितना हो जाएगा 24 हो जाएगा, चार गुणे छह बराबर कितना हो जाएगा 24 हो जाएगा, कितना हो जाएगा मेरे शेरों 24 हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आप लोग की स्क्रीन पर आ चुका है, निकालिए और बताइए इसका क्या आंसर आएगा, जल्दी से निकाल करके बताइएगा इसका क्या आंसर बनेगा। बहुत सही, आईएमओ को अगर पीटीवी कहा है तो केओक्यू को क्या कहा जाएगा? हम्म, टाइम अप हो चुका है नाउ। चलिए देखिए, बोला है आईएमओ, आईएमओ को बोला है पीटीवी, तो आपसे केओक्यू बोला है, तो यहां पर ध्यान से देखिएगा, तो आई से अगर हम लोग देखें तो पी, इसका मतलब हम ऐसा कह सकते हैं क्या कि अपोजिट करके काम करें, नहीं तो देखो 9 से 9 7 16, 13 और 7 20, 15 7 22, यानी प्लस सात की सीरीज चल रही है, प्लस सात की सीरीज चल रही है, ग्यारह सात अट्ठारह, पंद्रह सात बाईस और सत्रह सात चौबीस, सत्रह सात चौबीस ये रहा। तो आपका आंसर आर वी एक्स हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी आ रहा है, R V X option number C आ रहा है। चलो अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगर तुच्छ स्वार्थी है, मीन यानी सेल्फिश से, तो लालची किससे रिलेटेड होगा? हाँ रेनुआ 80 89 क्वेश्चन करके आई है, सही आले हैं अगर 90 क्वेश्चन तो 90, हम्म, 80 89 नंबर बन रहे हैं कि 80 क्वेश्चन तो टोटल ही थे। हाँ सी, चलो देखो यहां पर, यहां पर आपसे बोला है कि जिस तरीके से तुच्छ व्यक्ति स्वार्थी होते हैं तो लालची क्या होते हैं? धोखेबाज, दिखावटी, लोभी और दरिद्र। क्या होगा? लोभी, हाँ, धोखेबाज, लोभी हो जाएगा। देखो धोखेबाज का रिलेशन लालची से थोड़ी ना है, दिखावटीपन का भी लालची से नहीं, दरिद्र लोभी होते हैं वो लोग, मतलब अं-, अंदर जो होता है बहुत सारा उनके स्वार्थ छुपा होता है, अपने किसी स्वार्थ को सही करने के लिए वो आपका हेल्प कर रहे होते हैं।
अगर हेक्सागन में छह भुजाएं होती हैं, हेक्सागन में कितनी भुजाएं होती हैं या हेक्सागन कितनी लाइनों से बन के बनता है, तो वो छह। तो सेम ट्रायंगल क्या दो लाइनों से मिलके बना स्ट्रक्चर है? नहीं। क्या वर्ग पांच लाइनों से? नहीं। क्या आयत चार लाइनों से? यस। पेंटागन क्या चार लाइनों से? नहीं, ये गलत है, ये भी गलत है, ये भी गलत है, ये भी गलत है। आपका आंसर क्या बन जाएगा? सी बन जाएगा। आपका आंसर क्या बन जाएगा? सी बन जाएगा। हाँ <laughs> चलो अच्छी बात है, इधर आ जाओ। अगला क्वेश्चन आपसे बोला इकतालीस अगर छियालीस से रिलेट कर रहा है तो डिफरेंस लेके पहले देख लो, अगर डिफरेंस से बन जाता है तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं। हाँ चलो यहां पर आओ, टाइम अप हो चुका है ना। इधर देखो, यहां पर आ जाइए, यहां बोला है इकतालीस और ये है सिक्सटी सिक्स, माइनस करो तो ये हो गया पांच और ये देखो पच्चीस, तो पच्चीस जोड़ा है। पच्चीस क्या यहां जुड़ेगा? देखते हैं। तो अगर यहां मैं पच्चीस जोड़ता हूं तो नौ पाँच चौदह चार, फिर एक हाथ से लग जाएगा दो, तो चार एक पाँच, ये तो बन रहा है। क्या यहाँ पच्चीस जुड़ेगा? नहीं, यहाँ पाँच और एक छः नहीं हो रहा। यहाँ देखो पाँच और दो सात नहीं। आपका आंसर ए वाला बन जाएगा, पच्चीस का एडिशन है और इस वाले में बन रहा है, ठीक है। चलो अगला देखो, चौबीस नंबर क्वेश्चन आप लोग की स्क्रीन पर है। क्वेश्चन नंबर चौबीस आप सब लोग की स्क्रीन पर दे दिया गया है, निकालिए और बताइए इसका क्या रिस्पॉन्स बनेगा। जी बेटा चलो टाइम अप होने वाला है। सीपीडब्ल्यू को अगर बीओवी कहा है, चले टाइम अप हो चुका है नाउ। तो ये देखो सी पी और डब्ल्यू, इसको बोला है बी ओ वी, तो आपसे बोला है के क्यू एच को क्या कहा जाएगा। तो यहां देखो, तो सी से बी माइनस एक, पी से ओ माइनस एक, डब्ल्यू से वी माइनस एक, माइनस एक, माइनस एक, माइनस एक। तो ग्यारह में से चला जाएगा, तो ग्यारह में से चला जाएगा तो कितना आ जाएगा? ग्यारह में से जाएगा तो आपका हो जाएगा दस, सत्रह में से एक जाएगा तो सोलह और आठ में से चला जाएगा सात। तो J P G, J P G. तो ये रही आप लोग की सीरीज। चलो अगला देखिए, इतने क्वेश्चंस आज हम लोग के 24 थे, तो 24 में से आपने कितने अटेम्प्ट किए सही, कितने अटेम्प्ट किए सही, ऑफलाइन कमेंट करके जरूर बताइएगा मेरे शेरों, ठीक है। अगर आप बेटा SSC CHSL के एग्जाम की तैयारी फाइनल टच में करना चाहते हो तो हम आपके लिए 27 तारीख को लेकर आ रहे हैं SSC CHSL tier one tier two का क्रैश कोर्स, जिसे हम संजीवनी कहते हैं। संजीवनी का क्रैश कोर्स वाई चार सौ इकसठ, इस कूपन कोड को लगाने के बाद आप लोग को यह बैच मिल जाएगा इस कूपन कोड के बाद। और इस कूपन कोड की जब हम बात करते हैं तो इसमें 100 आवर्स की लाइव क्लासेस होंगी और साथ ही साथ 463 टेस्ट सीरीज भी, यानी इस संजीवनी बैच में टेस्ट सीरीज और लाइव क्लास दोनों आप लोग को मिलेंगी।
अब देखो SSC एमटीएस में कितनी वैकेंसी आ चुकी है, 12,523 वैकेंसी आ चुकी है। और अब आप लोग के पास समय नहीं है कि आप देर करो, आप सब लोग जाइए। 27, देखो 16 तारीख को बैच स्टार्ट हुआ था, 16 जनवरी को, और 27 जनवरी को न्यू बैच स्टार्ट होने जा रहा है। 27 जनवरी को एमटीएस का न्यू बैच स्टार्ट होने जा रहा है। अब अगर आप इस 27 जनवरी के न्यू बैच से जुड़ना चाहते हो तो वाई चार सौ इकसठ कोड लगा लो इस महापैक के साथ, जिसमें आप लोग को रिकॉर्डिंग क्लासेस, आप लोग को टेस्ट सीरीज, अभी ये टेस्ट सीरीज बढ़ के 108 हो गई है, अब ये टेस्ट सीरीज बढ़ के 108 हो चुकी हैं। आप लोग को ई बुक्स, ई बुक्स अब आपकी 200 हो चुकी हैं और लाइव क्लासेस अब 500 आवर्स की हो चुकी हैं। इसका मतलब अगर मैं बात करने की कोशिश करूं तो आप लोग को ये सारी सुविधाएं, हाँ, आप लोग को Y four six one code लगाने पर मात्र 850 रुपये मिल सकती हैं। और ऐप पर जो मेरी क्लास है, ऐप पर जो मेरी लाइव क्लास है वो चलती है कब? शाम छः बजे। कब? शाम छः बजे। कहाँ पर चलती है? अड्डा 24/7 की ऐप पर। ऐप पर मेरी लाइव क्लास शाम को छः बजे होती है मेरे दोस्तों, ठीक है। अगर आप बुक्स मंगाना चाहते हो, चाहते हो कि नहीं नहीं सर हमें हार्ड बुक्स भी चाहिए क्योंकि हमें प्रैक्टिस करनी है, जैसे ये बुक्स होती हैं, जैसे ये है। अब ये बुक अगर आपको मंगानी है तो कैसे मंगा पाएंगे वो समझने वाली बात है। एक हफ्ते में आपके घर डिलीवर कर दी जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग को कोड लगाना है वाई चार सौ इकसठ, वाई फोर सिक्स वन एस। इस कोड को जैसे आप लगाओगे आप लोग को यह बुक जो है एक हज़ार पचास रुपये की आपके घर पर 5 किताबों का सेट आपके घर पर डिलीवर कर दिया जाएगा, ठीक है। और सेम इसी तरीके से अगर आप आईबी का फॉर्म 28 तारीख से भरा जाना स्टार्ट हो जाएगा, security assistant executive and MTS, तो बस वाई चार सौ इकसठ यही कूपन कोड आप जैसे ही लगाओगे आपको यह बैच मात्र सात सौ पैंतीस रुपये में मिल जाएगा। और यही कूपन कोड आपको यूज़ करना है मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए। अरे बात समझ में, कैसे जुड़ना है वो मैं सिखा देता हूँ आप लोग को। आप लोग क्या करना है, आ, अड्डा 24/7 की एप्लीकेशन पे जाना है। देखो जैसे अड्डा 24/7 की एप्लीकेशन पहुंचे, यहाँ ऑल कोर्स पे चले जाइए। जैसे यहाँ पहुंचोगे, ये देखो यहाँ ऑल कोर्सेज है, यहाँ चले जाओ, SSC पे चले जाओ। और ये देखो सबसे पहले देखो SSC एमटीएस, ये है एमटीएस, यहाँ ध्यान से देखिएगा। एमटीएस की जब हम बात करते हैं, ये देखो ये बैच है जो स्टार्ट हो रहा है, लेकिन इस बैच को लोगे तो इसमें केवल आपको एक बार क्लासेस मिल जाएंगी, उसके बाद कुछ नहीं। इस महापैक के लेने से फायदा ये है कि पहली चीज़ तो ये छः महीने वैलिड है, ये एक साल वैलिड है। एक साल की वैलिडिटी के साथ आपको लाइव क्लास भी, जो नया बैच आएगा अगला, वो भी इसी के अंदर मिल जाएगा, आपको अलग से कुछ भी पे करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आप महापैक पर जैसे ही पहुंचे, देखो मैंने आप लोग को बताया ना कि आप लोग को अगर बाय करना है, पहले समझना, बाय now पे जाइए और यहाँ कोड पूछेगा, यहाँ मेरा कोड लगा दीजिए वाई चार सौ इकसठ, वाई चार सौ इकसठ, और इसे अप्लाई कर दीजिए। जैसे अप्लाई करोगे ये देखो दिख गया, वाई चार सौ इकसठ, इसे जैसे ही आप अप्लाई करोगे देखो आप लोग को दिखाई दे गया कि इतना सारा डिस्काउंट आप लोग को मिल जाता है, ठीक है। और ऐप से खरीद लेना आठ सौ पचास रुपये मिल जाएगा। अब आप लोग को देखो यहाँ पर देखो तो जो रिकॉर्डिंग क्लास मिल जाएगी, इसमें सभी टीचर्स पढ़ा रहे हैं। महापैक का सबसे बड़ा बेनिफिट क्या होता है, इसमें आप लोग के मान लो मैथ्स में मनोज सर भी पढ़ा रहे हैं तो अक्षय सर भी पढ़ा रहे हैं, इसमें आप लोग को सब लोगों की क्लासेस मिल जाती हैं, सारे टीचर्स की, ठीक है ना। तो रिकॉर्डिंग क्लासेस, अगर आप में से कुछ लोग ऐसे हैं जो भैया पढ़ा तैयारी है, बस एक बार सारे चैप्टर्स को रिवाइज करके चीज़ें करना चाहते हैं, तो ये आपके पास 108 न्यू टेस्ट सीरीज है। ये कैसी है, न्यू पैटर्न वाली टेस्ट सीरीज है, जो आपका न्यू पैटर्न सेट किया गया उसके ऊपर। ई बुक्स देखो, ई बुक्स का मतलब जैसे ये जो बुक दिखा रहा हूँ ना मैं, ये chsl की है, ऐसे एमटीएस का प्रैक्टिस सेट है, तो वो पीडीएफ के फॉर्मेट में इसके अंदर मिल जाएगा इस महापैक के अंदर, ठीक है ना आप लोग को। ऐसे ही लाइव क्लासेस, ये सब कुछ आप लोग को मिलेगा कब, जब आप कूपन कोड यूज करोगे, जब आप कूपन कोड यूज करोगे वाई चार सौ इकसठ। लेट मत करो, जाकर जरूर जुड़ जाइए, ठीक है। SSC पे जाइए। SSC बाद आप लोग को पता है कि आप लोग के दिल्ली पुलिस की वैकेंसी भी आ सकती है, तो दिल्ली पुलिस का न्यू बैच जो है हम लोग ये देखो 27 तारीख से स्टार्ट करने जा रहे हैं। वैसे महापैक लेने से ये रहता है कि आप लोग को जो है इस पर ज़्यादा वैलिडिटी मिल जाती है, सारी चीज़ें हैं, और इसमें सारे बैच कवर्ड है। अगर आप इस बैच से जुड़ना चाहते हो जो स्टार्ट हो रहा है 27 तारीख से, तो बाय now पे जाइए और यहाँ आप सिंपली मेरा कोड लगा दीजिए वाई चार सौ इकसठ, वाई चार, वाई चार सौ इकसठ, और इसे अप्लाई कर दो। जैसे अप्लाई करोगे ये देखो ग्यारह सौ रुपये दिखाई दे रहा है ना, बस आपको वाई चार सौ इकसठ इसी कूपन कोड को इस्तेमाल करना है और आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। सेम इसी के साथ अगर मैं बताऊं आप लोग को, हाँ जी, तो आप लोग के देखो आईबी की वैकेंसी के जो फॉर्म है वो 28 तारीख से स्टार्ट होने वाले हैं। तो देखो ये है आप लोग का आईबी का तेजस बैच, अगर आप इससे जुड़ना चाहते हो तो बाय now पे चले जाइए और यहाँ सिंपली आप मेरा कोड लगा सकते हैं क्या, Y four six one, Y four six one, और इसे क्या कर देना, अप्लाई कर देना। तो देखो सात सौ पैंतीस रुपये डिस्काउंट के बाद आप लोग को ये बैच मिल जाएगा। अगली क्लास आप लोग की इंग्लिश की होनी है, तो प्रतिभा मैम आ चुकी हैं आप लोगों से मुलाकात भी करने के लिए। जी मैम,
हाँ जी, तो इंग्लिश काफ़ी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट बनता जा रहा है, फिर, फिर वो चाहे chsl क्यों नहीं हो, सीजीएल या फिर एमटीएस, वेटेज बढ़ रही है इंग्लिश की बच्चों, ये लोग मान, आप मान लीजिए, और आगे भी बढ़ेगी।
बिल्कुल सही बात है,
तो इंग्लिश एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको हम छोड़ के कहीं भी, भी आगे नहीं बढ़ सकते हैं, चाहे हम हिंदी का कितना भी वर्चस्व जो है हम लोग परचम कितना भी लहरा क्यों नहीं ले, लेकिन इंग्लिश बच्चा आपको सीखनी ही पड़ेगी।
सही बात है,
अभी ये तो आपकी एज, एज ऐसी ही है, एरा ऐसा है कि इंग्लिश सीखनी ही पड़ेगी।
और कोई चीज़ अच्छी चीज़ लैंग्वेज सीखने में कोई हर्ज भी नहीं है।
और मैम आनी भी चाहिए आज के गेम, अगर हमें आज की लाइफ में सर्वाइवल करना है अपना, कहीं भी रहना है।
तो क्लास हाँ जी आनी चाहिए। हम लोग जैसे कि अंग्रेजों की चीजें होती ना, जो चीज नहीं आती उसके लिए बोल देते कि नहीं खराब है, क्यों नहीं है। क्या हम लोग धोती कुर्ता पहनना पसंद करते हैं? सिंपल सी बात है।
सही बात है,
जब अगर आप धोती कुर्ता पहनना पसंद नहीं करते तो इंग्लिश जो एक भाषा है उसको तो सीखना पसंद करना ही पड़ेगा। तो अगली क्लास में हम आते हैं, मिलते हैं और चीजें सीखते हैं।
सही बात है। जी जी ठीक है ना, तो मिलिए आप लोग अगली क्लास में मैम के साथ।
जी।
तो आज के लिए इतना रखते हैं, बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं आप लोगों से कल, ठीक है, थैंक यू सो मच।